Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से किसी भी साइज़ के लिए night wear shorts बनाना बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने 1.25 मीटर डबल जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है और इसकी विड्थ है 44 इंचेस। यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया हुआ है और इसको चार पार्ट्स में रखा है। और चार पार्ट्स में रखने के लिए मैंने इसको पहले लेंथ वाइज फोल्ड किया। ये लंबाई है तो लेंथ वाइज मैंने इसको फोल्ड किया और फिर ये अर्ज है तो मैंने अर्ज में भी यानी कि विड्थ वाइज भी इसको सेंटर से फोल्ड किया है। अब देखिए नीचे की तरफ जो ओपन वाली साइड है यहाँ से हमें मार्किंग करनी है। तो सबसे पहले एक इंच का हम मार्जिन ले लेंगे इसको डबल फोल्ड करने के लिए बॉटम को, और इसको सीधा कर देना है। तो ये मैंने लाइन सीधी कर दी, ये डबल फोल्ड करने के लिए मार्जिन लिया है। अब इस लाइन से ऊपर की तरफ को हमें shorts की रेडी लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो मुझे shorts की जो लंबाई चाहिए वो चाहिए 16.5 इंच की। तो 16.5 इंच पे मैंने इस तरह से निशान लगाया और इसको भी अब हमें सीधा कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इसकी सीधी लाइन खींच दी है। अब इस लाइन से ऊपर की तरफ को हमें दो इंच बेल्ट के लिए लेना है। तो दो इंच पे निशान लगाया और ये दो इंच किस हिसाब से आया देखिए, जितना भी चौड़ा आपका elastic है उससे आधा इंच ज़्यादा हमें यहाँ पे लेना है। तो मेरा डेढ़ इंच चौड़ा elastic है तो आधा इंच बढ़ा के लिया यानी कि दो इंच आया, इसलिए मैंने दो इंच पे निशान लगाया। अब इस पॉइंट को भी हमें यहाँ पे सीधा कर देना है। अब देखिए ये जो नीचे वाली लाइन है ये रेडी लेंथ के लिए है और जो ऊपर वाली लाइन है वो हमारे बेल्ट के लिए है। तो जो ये नीचे वाली लाइन है ना, इस पर अब हम मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे पहले हम कमर के लिए निशान लगाएंगे फोल्डेड वाली साइड से। तो कमर के बजाय हम यहाँ पे हिप का मेजरमेंट लेंगे क्योंकि इसमें elastic लगेगा। तो जितना भी आपका हिप राउंड है आप उसको चार से डिवाइड करें और फिर उसमें दो इंच की एक्स्ट्रा लूजिंग ऐड करें। जैसे मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है 36 इंच का, उसको चार से डिवाइड किया तो आया नौ इंच और दो इंच की एक्स्ट्रा लूजिंग ऐड करी तो आया ग्यारह इंच। तो इस तरह से ग्यारह इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगाया और ऊपर को कर दिया। अब इस पॉइंट से नीचे की तरफ को हमें आसन के लिए निशान लगाना है। तो आसन मेरे मेजरमेंट में है साढ़े ग्यारह इंच का और ये किस तरह से आया इसका फॉर्मूला आप स्क्रीन में देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाया और इसको ऊपर की तरफ पे हमें सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इस पॉइंट से बाहर की तरफ को ढाई से तीन इंच लगभग पे हमें निशान लगाना है और इसको भी यहाँ पे सीधा कर देना है। इसके बाद बॉटम के लिए निशान लगाएंगे। तो बॉटम का निशान मैं यहाँ पे बारह इंच पे लगा रही हूँ मार्जिन के साथ। तो बारह इंच पे निशान लगाया और इसको ऊपर क्रॉच वाले पे सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ पे हमें क्रॉच का कर्व बना लेना है। तो ये मैंने क्रॉच कर्व बना लिया। अब यहाँ पे देखिए जो आसन वाला हिस्सा है ना, आसन वाली लाइन, यहाँ से ऊपर की तरफ को हमें दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ाना है। जैसे हम बैक वाले पार्ट में बढ़ाते हैं ना, उसी तरह से दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया मैंने यहाँ पे। और इस पॉइंट को यहाँ फोल्डेड वाली साइड में बेल्ट वाले हिस्से पे सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है।
तो यहाँ पर हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। आसान में मैं थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए कट कर रही हूँ इसको और बाकी सेम मार्किंग के ऊपर कट करना है। अब देखिए इसको ओपन करना है और जो अंदर वाला हिस्सा है इसको हमें हटा देना है, ये बैक वाला पार्ट बनेगा। अब ये फ्रंट वाले के लिए इसको हमें वापस ऐसे मिला के रखना है। अब जो हमने बैक के लिए दो इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ाया था ना, उसको कट कर लेना है। तो जो बेल्ट वाली हमारी लाइन थी उस पर हमें इसको कट कर लेना है। तो इसको कट करने के बाद ये जो आसन वाली साइड है ना, हमारा फ्रंट का हिस्सा थोड़ा छोटा होता है बैक से, तो आसन वाली साइड से मैं एक इंच पे इस तरह से निशान लगा रही हूँ और इस लाइन को हमें आसन का जो क्रॉच कर्व है ना यहाँ पे, इस पर मिला देना है इस तरह से। तो एक इंच तक का हमने इस तरह से मार्किंग कर ली है। तो देखिए एक इंच तक मैंने इसमें पूरे में निशान लगाया है और सेम एक इंच का निशान हमें यहाँ नीचे साइड की तरफ भी लगा लेना है। तो वन इंच पे इस तरह से निशान लगा और सीधा कर दिया नीचे को। बस ध्यान रहे ये जो लाइन है ये क्रॉच कर्व का जो लेंथ है इससे नीचे नहीं होना चाहिए, इसे ऊपर पे ही रहना चाहिए। अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है फ्रंट पार्ट की। और इसकी कटिंग के बाद यहाँ पर देखिए ये फ्रंट वाला हिस्सा है, इसके जो फोल्डेड वाली साइड है ना इसको भी हमें कट करके ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर फ्रंट के हमारे दो पार्ट्स हैं, सेम इसी तरह से हमें बैक वाला पार्ट भी लेना है और बैक वाले पार्ट की भी जो फोल्डेड वाली साइड है ना इसको हमें कट करके ओपन कर लेना है। अब हमें इसके आसन में सिलाई लगानी है, तो उसके लिए मैं पहले ये बैक वाले पार्ट को हटा दे रही हूँ। फ्रंट के दोनों हिस्से लेने हैं और इसके आसन में सिलाई लगानी है। सेम इसी तरह से बैक के दोनों पार्ट्स लेने हैं और इसके आसन में भी सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने फ्रंट के आसन में सिलाई लगा ली और बैक वाले के भी आसन में सिलाई लगा ली है। अब बैक वाले पार्ट को हमें इस तरह से ओपन करते हुए यानी कि फैलाते हुए इस तरह से रखना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको फैलाते हुए रख दिया है। अब इसके ऊपर हमें फ्रंट वाला हिस्सा लेना है, फ्रंट वाले को पलट के रखना है और इसके ऊपर मिलाते हुए रख देंगे। अब हमें क्या करना है, इसकी साइड में सिलाई लगानी है। तो दोनों पार्ट्स को मिलाते हुए हम इस तरह से रखेंगे साइड से और सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ पे भी हम कॉर्नर से कॉर्नर मिला के रखेंगे दोनों पार्ट्स के और सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसके दोनों कॉर्नर्स पे मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसका जो कमर वाला हिस्सा है यानी कि बेल्ट जो है उसको हमें बनाना है। तो यहाँ पर नज़दीक से मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए ये हमने बेल्ट के लिए दो इंच का हमने कपड़ा लिया था स्टार्टिंग में, आपको याद होगा। सेम दो इंच का निशान हम इसके दूसरी तरफ पे भी लगा लेंगे और इसको सीधा कर देना है। सेम इसी तरह से हमें इसका जो बैक वाला पार्ट है उसमें भी दो दो इंच पे ही निशान लगाना है। तो इस तरह से पूरे में मैंने दो इंच पे निशान लगाया और इसको सीधा कर दिया। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ पे भी हम इसमें निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पे देखिए बैक वाले में इस तरह से थोड़ा सा हमारा टेढ़ा होगा और फ्रंट वाले में सीधी लाइन खींची होगी। अब हमें इस लाइन तक के कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है। तो पहले ऊपर की तरफ से आधा इंच का फोल्ड करेंगे, फिर ये लाइन तक हम कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर देंगे। पूरे में फ्रंट और बैक में इसी तरह से हमें फोल्ड करना है। बैक में थोड़ा सा टेढ़ा होगा इस तरह से फोल्ड, और दोनों तरफ से सिलने के बाद यहाँ पे थोड़े से हम दो प्लीट्स डाल देंगे। और अब मैं इसको कैसे सिलना है वो आपको बता देती हूँ।
तो देखिए मैंने पहले प्रेस से इसको दबा लिया है। यहाँ ये जो लाइन है ना, यहाँ तक के कपड़े को मैंने प्रेस से पहले दबा लिया है। अब ऊपर की तरफ से पहले हम आधा इंच का फोल्ड करेंगे इस तरह से अंदर को और फिर इसमें सिलाई लगाते जाएंगे। अब जब आपका बैक वाले पार्ट की बेल्ट आएगी तो वो थोड़ा सा हमें कपड़ा टेढ़ा करके इस तरह से सिलना है लाइन के ऊपर। और अगर आपको अच्छी फिनिशिंग चाहिए तो आप ये पहले इसमें प्रेस कर लीजिएगा। तो इस तरह से सिलने के बाद सेंटर पे यहाँ पे थोड़ा सा झोल आ जाएगा, तो उसके लिए हम यहाँ पे दो छोटी छोटी सी प्लीट्स डाल लेंगे। तो बिल्कुल सेंटर पे इस तरह से दो प्लीट्स बना के हमें इसमें डाल लेना है और बाकी सेम हमें इस तरह से इसमें लाइन के ऊपर सिलते जाना है। अभी यहाँ सेंटर पे हम जहाँ पे आएंगे वहाँ पे थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है elastic के लिए। तो यहाँ पर देखिए फ्रंट और बैक में मैंने पूरे में सिलाई लगा दी है। अब इसकी जो कमर वाला हिस्सा है यहाँ पे हमें elastic लगाना है। तो elastic लगाने के लिए मैंने elastic लिया है। इसकी चौड़ाई है डेढ़ इंच की और लंबाई है कमर से दो इंच कम। जैसे कमर मेरी अट्ठाईस इंच की है तो मैंने छब्बीस इंच लंबा elastic लिया है। अब elastic को हमें यहाँ एक साइड से डालना है और दूसरी तरफ से बाहर निकाल देना है और इसकी कमर में elastic लगा लेना है। और elastic लगाने की फुल डिटेल में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, अगर आपको देखनी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसकी कमर में elastic लगा दिया है और कमर में elastic लगाने के बाद इसका जो सेंटर वाला हिस्सा है ना, इनर लेग्स वाला, उसको हमें सिलना है। तो दोनों तरफ को इस तरह से मिला के रखेंगे और यहाँ पर अपना इसमें आधे इंच की दूरी पे इसमें पूरा नीचे तक सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसमें सिलाई लगा ली है यहाँ पे। उसके बाद इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है इसको हमें डबल फोल्ड करके इसमें भी सिलाई लगा लेनी है।